हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि Online Aadhaar किस तरह से अपडेट कर सकते हैं। यदि आपको Aadhaar Card में पति का नाम या फिर फादर का नाम चेंज करना है, अपना एड्रेस चेंज करना है, तो आप ऑनलाइन ही अपने घर बैठे किस तरह से चेंज कर सकते हैं। यदि आप शॉप ओनर हैं और आप Online Aadhaar Update करना सीखना चाहते हैं तो भी यह वीडियो आपके लिए यूजफुल होने वाला है, तो वीडियो को पूरा जरूर से देखें। Online Aadhaar Update करने के लिए सबसे पहले हम चलेंगे ब्राउज़र में। तो ब्राउज़र ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद अब हम यहाँ पर एड्रेस बार पर क्लिक करेंगे और टाइप करेंगे U I D A I dot G O V dot in और एंटर पर क्लिक करेंगे, जिससे कि जो Aadhaar की ऑफिशियल वेबसाइट है वह ओपन हो जाएगी। अब हमें यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट करने को बोला जाएगा, तो आप जो भी लैंग्वेज पर जाना चाहें यहाँ से जा सकते हैं। तो हम इंग्लिश पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर Aadhaar की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना है। जैसे ही आप स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आता है तो आपको यहाँ पर डाउनलोड Aadhaar पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। ऊपर आपको माय Aadhaar के नीचे डैशबोर्ड पर क्लिक करना है, जिससे कि आपको यहाँ पर एक लॉगिन की बटन दिखाई देगी। तो आपको यहाँ पे लॉगिन पर क्लिक करना होगा। अब आपको यहाँ पर एंटर Aadhaar नंबर पर क्लिक करके जिसका भी आप Aadhaar Update करना चाहते हैं Aadhaar नंबर यहाँ पर डाल दें। Aadhaar नंबर डाल के हो जाने के बाद अब आपको एंटर कैप्चा पर क्लिक करना है और कैप्चा कोड को डाल देना है। कैप्चा कोड डालने के बाद लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद अब हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर या फिर कस्टमर के नंबर पर एक Aadhaar ओटीपी चला जाएगा, जो कि सिक्स डिजिट का रहेगा। अब यहाँ पर हमें ओटीपी डाल देना है। मोबाइल नंबर में ओटीपी आ जाने के बाद हम यहाँ पर ओटीपी डालेंगे और उसके बाद लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। तो हम यहाँ पर सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। तो हमें यहाँ पर Aadhaar की सभी सर्विसेज दिखाई देगी। तो अब आप यहाँ पर एड्रेस अपडेट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर update Aadhaar Online पर क्लिक करके यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन आएगी। तो प्रोसीड टू Aadhaar Update पर क्लिक करके यहाँ पर अब आपको यहाँ पर एड्रेस सेलेक्ट रखते हुए प्रोसीड टू Aadhaar Update पर चले जाना है। अब हमें यहाँ पर पुराना जो एड्रेस है वह दिखाई देगा, तो आपको यहाँ पर केयर ऑफ डालना है। यदि आप हस्बैंड के लिए डाल रहे हैं तो डब्लू स्लैश ओ डालना है, मतलब कि होता है वाइफ ऑफ, और जो हस्बैंड का नाम है वह यहाँ पर डाल देना है। जैसे ही आप यहाँ पर हस्बैंड का नाम डालेंगे और आपको उसके बाद बाहर क्लिक करना है तो वह हिंदी में आ जाएगा। यदि अच्छे से नहीं आता है तो आपको हिंदी वाला कीबोर्ड लाकर या अपने सिस्टम में है तो उससे अच्छे से यहाँ पर पति का नाम लिख देना है। आपको यहाँ पर शुरू में पति लिखना है और उसके बाद उनका हिंदी में नाम लिख देना है। यहाँ पर जो स्पेशल कैरेक्टर होते हैं वह काम नहीं आते हैं। ओके, तो इतना करने के बाद अब आपका जो वोटर आईडी कार्ड में पता लिखा हुआ है वह आपको पूरी अच्छी तरह से उससे देख देख के यहाँ पे पता डाल देना है ताकि कोई भी गड़बड़ी ना हो और आपका जो Aadhaar Update की प्रोसेस है वह फेल ना हो। तो आपको इस तरह से देख देख के अच्छे से हिंदी और इंग्लिश में मिला लेना है कि हिंदी में भी सही नाम लिखा है या नहीं। तो चलिए मैं जल्दी जल्दी से यहाँ पर पूरा एड्रेस लिख देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर वीडियो की स्पीड बढ़ा दिया हूँ ताकि वीडियो लंबा ना हो और मैं वोटर आईडी कार्ड से देख देख के यहाँ पर एड्रेस लिखते जा रहा हूँ। जैसे ही हम पूरा एड्रेस लिख देते हैं, एक बार हम इसे अच्छे से मिला लेंगे, कहीं कोई गड़बड़ी तो नहीं है। इतना करने के बाद नीचे आके हमें मैनुअल अपलोड पर सिलेक्ट रखना है और उसके बाद select valid supporting document type पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं उसको सिलेक्ट करेंगे। हम यहाँ पर voter identity card, e voter ID card को सिलेक्ट करेंगे क्योंकि हम वही अपलोड करेंगे। तो ओके पर क्लिक करना है और यहाँ view details and upload document पर क्लिक कर देना है। तो आपको उससे पहले बता देता हूँ कि आपको किस तरह से यहाँ पर वोटर आईडी कार्ड को सेट करना होगा। तो आपको कुछ इस तरह से वोटर आईडी को सिलेक्ट करना है। यहाँ से मैंने डिटेल्स हाइड कर दिया हूँ क्योंकि प्राइवेसी का कारण हमें करना पड़ता है। तो मैंने इसे अच्छी क्वालिटी में पीडीएफ फाइल बना लिया हूँ और हम यहाँ पर कंटिन्यू टू अपलोड जाएंगे और उस पीडीएफ फाइल को सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से हम ओपन पर क्लिक करके उसे अपलोड कर देंगे। वह अपलोड होकर हमें यहाँ पर छोटा सा आइकॉन दिखाई देता है, प्रीव्यू दिखाई देता है। उसके बाद हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर प्रोसेस लेगा जिसका हमें वेट करना होता है। कभी-कभी सर्वर डाउन के कारण यह थोड़ा ज़्यादा ले लेता है या कभी-कभी एरर आ जाता है, नहीं होता है, तो आपको यह फिर से कि सारे प्रोसेस करना होगा। लॉगिन करने के बाद फिर से यह सब प्रोसेस करना होगा। इसमें काफ़ी काफ़ी समय लग जाता है। कभी-कभी हमें रेड से लिखाई आता है सर्वर is down या फिर टेम्परेरी आउट ऑफ सर्विस, कुछ भी ऐसा आ सकता है। इतना सब कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पर जो आपने नया पता डाले हैं वह फिर से कि यहाँ पर आपको प्रीव्यू दिखाई देगा, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट दिखाई देगा। तो आपको एक बार पता को अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद यहाँ पर एक चेक बॉक्स दिखाई दे रहा है, उस पर टिक लगा देना है। तो हम टिक लगाते हैं और यहाँ पर जो भी दिखाई दे रहा है उसको क्लोज करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। यह कई बार काफ़ी ज़्यादा लोड लेता है, यह सर्वर के कारण होता है। कभी सर्वर अच्छा फास्ट चलता है तो कभी-कभी सर्वर स्लो चलता है, तो आपको लोड लेने का वेट करना होगा क्योंकि इसके अलावा हम और कुछ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आ चुका है फिर से कि हमें ऊपर एक चेकबॉक्स दिखाई देगा जिसे हमें टिक लगा देना है और यहाँ पर पचास रुपये की हमें पेमेंट करना होता है जो कि प्रोसेस फीस या फिर प्रोसेसिंग फ़ीस होती है। तो हमें टिक लगा के एक हमें रेजर पे या फिर पे यू विज को सिलेक्ट करना होगा, तो हम रेजर पे को सिलेक्ट करके नेक्स्ट पर जाएंगे और यहाँ पर फिर से कि पेमेंट गेटवे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्यू आर कोड, इसे स्कैन करके हम फ़ोनपे से पेमेंट कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए मैं जल्दी से फ़ोनपे से पेमेंट को कंप्लीट कर देता हूँ। आपको बस ऐसे ही रखना है और जो कोड दिखाई दे रहा है उसे स्कैन करके पैसे ऑटोमेटिक आ जाते हैं पचास रुपये और आपको पे कर देना है। जैसे ही आप पे करेंगे पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगी और जैसे कि यहाँ पर आप दिखाई दे रहे हैं पेमेंट सक्सेसफुल पचास रुपये और रिडायरेक्टिंग शुरू हो जाती है तीन सेकंड में, वह आधार की वेबसाइट में रिडायरेक्ट हो जाता है। अब आपको एस्टिमेट टाइम दिखाई देता है, यहाँ पर राइट का आइकॉन आएगा और यहाँ पर डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट की एक रिसिप्ट दिखाई देगी, तो आप उसे डाउनलोड पर क्लिक करें और अपने सिस्टम पे डाउनलोड कर लें। यहाँ पर वह डाउनलोड हो गई है। एक बार इसे क्लोज करूँगा, फिर से कि हम डाउनलोड वाले ऑप्शन में जाके इसे ओपन करते हैं। तो चलिए इसे ओपन करके भी दिखा देता हूँ जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो एक्नॉलेजमेंट की स्लिप है वह दिखाई दे रही है। इसमें पुराना और नया एड्रेस भी दिखाई देता है कि क्या हम अपडेट कर रहे हैं, कितने रुपए की स्लिप कटी है, वह सब दिखाई देते हैं। तो आप उसे प्रिंट करके अपने कस्टमर को दे सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपकी रिक्वेस्ट है वह अभी वैलिडेशन स्टेज में है, तो आप उसे यहाँ पर भी देख सकते हैं। ओके, तो दोस्तों इस तरह से हम बहुत ही आसानी से Online Aadhaar Update कर सकते हैं और एड्रेस चेंज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा।